नमस्कार, Vindhya Times में आप सभी का स्वागत है। Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव को लेकर अब प्रचार अभियान ने जोर पकड़ लिया है। दोनों पार्टियों ने अपने स्टार प्रचारकों को मैदान में उतार दिया। प्रदेश के विंध्य क्षेत्र में स्टार प्रचारकों के ताबड़तोड़ दौरे गुरुवार से शुरू हो चुके हैं। आने वाले दिनों में भाजपा कांग्रेस के अलावा बसपा के भी कई दिग्गज नेता इस क्षेत्र में रैली करते हुए नजर आएंगे। आखिर क्या वजह है कि सभी दल इस क्षेत्र में प्रचार के लिए पहुंच रहे हैं? तो आपको बता दें, विंध्य क्षेत्र की सतना जिले की सात सीटों पर भाजपा कांग्रेस के साथ बहुजन समाज पार्टी की भी नजर है। दो हज़ार अठारह के चुनाव में पांच सीटों पर जीत हासिल करने वाली भाजपा इस बार संख्या को बढ़ाना चाहती है, जबकि कांग्रेस दो सीटों से बढ़कर ज्यादा सीटें हासिल करने के प्रयास में लगी हुई है। इसके लिए तीनों दल ने अपने अपने स्टार प्रचारक मैदान में उतारने की पूरी तैयारी कर ली। दो नवंबर से स्टार प्रचारकों का तांता सतना में लगेगा। वहीं इसके बाद वे सब रीवा आने वाले हैं। दो नवंबर को सतना जिले में होने वाले स्टार प्रचारकों में सबसे पहले दौरे पर सीएम शिवराज सिंह चौहान थे। वे रैगांव में सभा करने के बाद सतना शहर में रोड शो किया। इसके बाद रात्रि विश्राम के बाद वे प्रचार के साथ असंतुष्टों को साधने का काम भी किया। इसके बाद अगले दिन भी वे कुछ विधानसभा क्षेत्रों में दौरे किए। इसके बाद जहां केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया तीन नवंबर को मैहर पहुंचे थे और भाजपा प्रत्याशी श्रीकांत चतुर्वेदी के समर्थन में प्रचार किया था। पिछले चुनाव में भी वे श्रीकांत के प्रचार में मैहर आए हुए थे। इसी बीच पीएम मोदी का भी सात नवंबर को सतना दौरा प्रस्तावित है। उनका कार्यक्रम तैयार किया जा रहा है। प्रशासनिक सूत्रों के अनुसार अगर प्रधानमंत्री का आना कैंसिल होता है तो उनके स्थान पर गृह मंत्री अमित शाह सतना आ सकते हैं। इसकी तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। कांग्रेस की तरफ से पूर्व सीएम कमलनाथ नौ नवंबर को सतना पहुंचेंगे। कमलनाथ का सतना में कोई कार्यक्रम नहीं है। वे सवा दस बजे सतना आएंगे। बीस मिनट बाद प्रियंका गांधी सतना आएंगे और दोनों लगभग ग्यारह बजे के बीच रीवा के लिए निकल जाएंगे। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती आठ नवंबर को सतना रीवा दौरे पर रहेंगी। वे सतना में बीएसपी उम्मीदवारों के समर्थन में जनसभा करने के बाद रीवा जिले के दौरे पर जाएंगी। रीवा में भी जनसभा का कार्यक्रम प्रस्तावित है। सतना जिले में भाजपा और कांग्रेस को उनके बागी नेता ही टेंशन दे रहे हैं। कई नेता निर्दलीय मैदान में उतर गए हैं। इससे कुछ सीटों पर मुकाबला त्रिकोणीय हो गया है। इसी स्थिति में दोनों पार्टियों के नेताओं के माथे पर बल आ गया है। सतना, चित्रकूट, अमरपाटन, नागौद और रैगांव विधानसभा सीट पर कांग्रेस, भाजपा और बसपा के बीच तगड़ी लड़ाई है, जबकि मैहर में भाजपा कांग्रेस को नारायण त्रिपाठी की पार्टी चुनौती दे रही है।
सतना जिले में होने वाले स्टार प्रचारकों के दौरे में सिर्फ चुनाव के लिए खड़े हुए प्रत्याशियों और चुनाव का प्रचार करना ही नहीं है, इसके साथ ही कोशिश ये भी कर, कर, की जा रही है कि इस बीच सभी विधानसभा सीटों पर असंतुष्टों को साधने का जो प्रयास है वो किया जाए, ताकि प्रत्याशियों के वोट नहीं कटे और जीत पक्की हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद।